बगट टेक्नो आईटी सोलिशन में आपका स्वागत है मेरा नाम आदित्य पर्डित और मैं आज आप लोगों को जेम के पोर्टल पे आईटी आर थ्री का वेरिविकिशन कैसे करते हैं वो मैं बताऊंगा मैंने और लेडी आईटी आर पोर के उपर वीडियो बनाए हुए है जिदि आपको इसके बारे में नहीं पता है तो मैं इसके डिस्क्रिप्षिन में आपको लिंक दे दूँगा यहां पे इस वीडियो में सिर्फ मैं आईटी आर थ्री के उपर डेटेल्स पर बताने वाला तो हम लोगों ने ITR 3 का में जैसे बोला description में आप लोगों को link मिल जाएगा यहाँ पर देखिए मैं एक login किया हूँ और इसके जिदे आपको पता नहीं है tax assessment कैसे करते हैं तो tax assessment कहां से जाते हैं profile पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिएंगे company profile में नीचे आपको tax assessment में लेगा vendor assessment के regarding भी हम में वीडियो बनाया है जिदि आपको किसी को vendor assessment के regarding problem है तो मेरी description में vendor assessment का भी link देदूँगा जहां साब vendor assessment का वीडियो भी देख सकते हैं ITR में जिदि आपको verification करना है कुछ चीज़े चाहिए जैसे कि pen number ITR type acknowledgement number कौन सा है यह सभी चीज़े जो मैं अभी highlight कर रहा हूं यह सब चीज़े आप लोगों को कभी भी आपको जदी verification करना है और मैं भी ITR का form ही होना चाहिए जैसे कि मैं ITR 4 में भी वीडियो में बताया हूं यह ITR का form है ऐसा आपका format में होना चाहिए तभी यह ITR verification होगा आप अलग cohesive type में करेंगे तो यह verification नहीं होगा तो मैं सबसे पहले आपको अपर कंट्रोल आप करना है और प्रॉफिट & गें टाइप करना है यहां पर फ्रॉफिट & गें से आपको एक फिगर मिलेगा और वह यहां पर डालना है जैसे मैं यहां पर डाला ITR details update सकते होगा पर प्रॉब्लम क्या आया जदि आपने ITR प्रॉफर नहीं डाला आपने ITR प्रॉफर नहीं डाला तो आपको अभी जैसे उपर में था उस टाइप के आपको एरर दिखाई देगा ITR mismatch, ITR 3 verification failed इस तरीके से आपको एक एरर आएगा तो आपको यह प्रॉफर ही डालना है तभी आप यहां पर आगे जा सकते हैं अदर्वाइस यह आपका बार बार से मेरल देगा जो फिगर चाहिए उनको वह फिगर आपको यहां से फिक करना है वह फ हमने हम आपको रेगुलर अपडेट करते हैं और हमारा नियू भी अभी आपके वीडियो हम यहां पर आगे अपडेट करने वाले तो देखें आपर नियू करता हूं फिर से में जा रहा हूं नियू करता हूं और ITR 3 जैसे कि हमको पता है ITR 3 है एसेस्मेंट यह मेरा जो है 2021 यह 19 पिस एकनोलेजमेंट नंबर मेरा मैंने आप पहले डाला था इसलिए से हम आ गया अब यह फिगर और यह फिगर में अपने पास कंडियूजन तो देखें यह फिगर और यह फिगर में हम क्या डालेंगे प्रॉफिट अन गेन फाम दा बिजनेस यह में आप लोगों को पहले भी बता चुका था जो फ्रॉफिट अन गेन बिजनेस आपको कहां से मिलेगा देखें आप उपर में है तीन नंबर का जो है तीन नंबर का फर्स्ट वाला जो हैड है वो आपको मिल जाएगा फर्स्ट वाला का 3 V जो आपको मिलेगा यहाँ पर भी लिखके दिया हू पार्ट भी आपको 3 ITR का 3 V आपको चूज करना है तीन का पांच नंबर वहाँ पर जो फिगर होगा वह आपको उधर डालना है पहले पार्ट पर सेकेंड पार्ट है हमारा सेल्स अन ग्रॉस रिसिप्ट यह आपको क्या डालना है तो देखिए सेल्स हम लोगों उपर में ड करना है यहां पर 28 मिल रहा है और हम यहां पर देखने क्या है अभी फ्रॉफिट और लोज अकांट में चाहें अब पर चाह ना हरे है तो वह नंबर सब यहां 2500 कहा है अब यह head पे नेचे आने का है आपको और कितने number का point हम लेंगे वो देखिए revenue from corporation ये वाला जो head होगा वो हम यहां से pick करेंगे revenue from operation इसके अंदर revenue from operation जो हमारा part होगा उसमें से जो हमारा details डाला जाएगा वही हम डालेंगे फोर्थ number में इसके अंदर है profit and gain में revenue from operation ये डी सबका total जो रहेगा वह total हम यहां पर put करेंगे तो देखिए हम मैं आपको नीचे आपको दिखा रहा हूं यह जो figure होगा वह 0 है हमारा इसलिए मैं यहां पर 0 दिखा रहा हूं और इसको हम यहां पर save कर देंगे जैसे हम यहां टेलिगराम का चैनल आप हमाई जोइन कर सकते हैं और कुछ लगा तो आप मुझे नीचे डीटेल से content भी कर सकते हैं थे लो liगराम कर देख देह हूं यहां कर दोब हमारा मैं यहां गयाराम कर दो लुक कर लिए